हेलो ऑल ऑफ you आज हम लोग हिंदी में एक नई मात्रा सीखेंगे, औ की मात्रा। अभी हम लोगों ने एक मात्रा पढ़ी थी जिसे ओ की मात्रा कहते थे। इसके लिए हम लोगों ने एक लाइन ड्रॉ करके ऊपर एक मात्रा लगाई थी। अब औ की मात्रा पढ़ने के लिए हम लोगों को लाइन ड्रॉ करके दो मात्राओं का यूज़ करना है। ये हो जाएगी हमारी औ की मात्रा। ये औ की मात्रा, यही औ की मात्रा आज हम लोगों को पढ़ना है। किसी भी अक्षर या वर्ण के आगे औ की मात्रा लगाकर उसका उच्चारण कैसे करते हैं, आइए देखते हैं। क क में औ की मात्रा क, क में औ की मात्रा क, ख ख में औ की मात्रा ख, ख में औ की मात्रा ख, ग ग में औ की मात्रा ग, ग में औ की मात्रा ग, घ घ में लगाएंगे औ की मात्रा और इसे पढ़ेंगे घ में औ की मात्रा घ, क में औ की मात्रा क, ख में औ की मात्रा ख, ग में औ की मात्रा ग, घ में औ की मात्रा घ, च च में औ की मात्रा च, च में औ की मात्रा च, छ छ में औ की मात्रा छ, छ में औ की मात्रा छ, ज ज में औ की मात्रा ज, ज में औ की मात्रा ज, झ झ में औ की मात्रा झ, झ में औ की मात्रा झ, च में औ की मात्रा च, छ में औ की मात्रा छ, ज में औ की मात्रा ज, झ में औ की मात्रा झ।
ट ट में लगाएँगे औ की मात्रा। ये हो गया ट में औ की मात्रा ट। ठ ठ में औ की मात्रा ठ। ठ ठ में औ की मात्रा ठ। ड ड में औ की मात्रा ड। ड में औ की मात्रा ड। ढ ढ में औ की मात्रा ढ। ढ में औ की मात्रा ढ। ट में औ की मात्रा ट, ठ में औ की मात्रा ठ, ड में औ की मात्रा ड, ढ में औ की मात्रा ढ। त त में औ की मात्रा त। त में औ की मात्रा त। थ थ में औ की मात्रा थ। थ में औ की मात्रा थ। द द में औ की मात्रा द। द में औ की मात्रा द। ध ध में औ की मात्रा ध। ध में औ की मात्रा ध। न न में औ की मात्रा न। न में औ की मात्रा न। त में औ की मात्रा त, थ में औ की मात्रा थ, द में औ की मात्रा द, ध में औ की मात्रा ध, न में औ की मात्रा न। प प में औ की मात्रा प। फ फ में औ की मात्रा फ। ब ब में औ की मात्रा ब। भ भ में औ की मात्रा भ। म म में औ की मात्रा म। प प में औ की मात्रा प। फ फ में औ की मात्रा फ। ब ब में औ की मात्रा ब। भ भ में औ की मात्रा भ। म म में औ की मात्रा म। य य में औ की मात्रा य। र र में औ की मात्रा र।
ल ल में औ की मात्रा ल, व व में औ की मात्रा व, श श में औ की मात्रा श, य य में औ की मात्रा य, र र में औ की मात्रा र, ल ल में औ की मात्रा ल, व व में औ की मात्रा व, श श में औ की मात्रा श। अब ये है पेट कटा श, इसमें लगाएंगे औ की मात्रा। श में औ की मात्रा श। स स में औ की मात्रा स। ह ह में औ की मात्रा ह। श श में औ की मात्रा श। स स में औ की मात्रा स। ह ह में औ की मात्रा ह। ऑल ऑफ you, ये औ की मात्रा आप लोगों को अपनी हिंदी की कॉपी में सुंदर और अच्छी हैंडराइटिंग में लिखना है। ऑल ऑफ यू, अभी हम लोगों ने अक्षरों या वर्णों पर औ की मात्रा लगाना सीख लिया है और अब हम लोग करेंगे जोड़कर शब्द बनाओ। इसमें हम लोग अक्षर या वर्णों में सारी मात्राओं को जो भी इसमें दी रहती है उसे आपस में जोड़कर एक नया शब्द बनाते हैं। तो शुरू करते हैं। नंबर वन, क प्लस औ की मात्रा प्लस अ प्लस आ। अब इन सबों को जोड़कर हम लोगों को एक नया शब्द बनाना है। तो सबसे पहले हम लोगों को लिखना होगा क। यहाँ मैंने लिखा क। अब इसमें लगाएंगे औ की मात्रा। ये हो गया औ की मात्रा। अब इसे पढ़ेंगे। क में औ की मात्रा क, ये है आ, आ लिखा और इसमें हम लोगों को जोड़ना है आ की मात्रा। ये जोड़ दिया आ की मात्रा। ये हमारा एक नया शब्द बना। क में औ की मात्रा क, आ, कौवा, कौवा। नंबर टू, च प्लस औ की मात्रा प्लस क प्लस बड़ी ई की मात्रा। इन सबों को जोड़कर हम लोगों को फिर से एक शब्द बनाना है। तो इसके लिए सबसे पहले लिखेंगे च। तो यहाँ मैंने लिख दिया च। इसमें जोड़ेंगे औ की मात्रा। इसमें मैंने जोड़ दिया औ की मात्रा। ये हो गया च में औ की मात्रा चौ।
अब ये है क, तो यहाँ हम लोगों को लिखना है क और क में जोड़ना है बड़ी ई की मात्रा को। तो यहाँ हम मैंने जोड़ दिया क में बड़ी ई की मात्रा को। अब हम लोग पढ़ेंगे च। च में और चौ, क क में बड़ी ई की, चौकी। ये चौकी हमारा नया शब्द बन गया। नंबर थ्री, र प्लस औ की मात्रा प्लस न प्लस क। अब इन सारे को जोड़कर हमें फिर से एक नया शब्द बनाना है, जिसके लिए हम लोग को सबसे पहले लिखना होगा र। तो यहाँ हम लोगों ने लिखा र, उसमें जोड़ना है औ की मात्रा। इसमें मैंने जोड़ दिया औ की मात्रा। ये हो गया र में औ की मात्रा र, न। अब इसमें हम लोग जोड़ेंगे न और उसके बाद जोड़ेंगे क। ये मैंने जोड़ दिया क। अब इसे पढ़ेंगे र में और र, न, क, रौनक। रौनक हमारा एक नया शब्द बन गया। नंबर फोर, क प्लस च प्लस औ की मात्रा प्लस ड़ प्लस बड़ी ई की मात्रा। अब इन सबों को जोड़कर फिर से एक शब्द बनाना है, जिसके लिए सबसे पहले लिखेंगे क। तो यहाँ सबसे पहले लिखा क और उसमें जोड़ेंगे च, तो फिर क में जोड़ दिया च। फिर च में जोड़ेंगे औ की मात्रा, तो च में मैंने जोड़ दिया औ की मात्रा। अब ये हो गया क, च में औ की मात्रा च, फिर उसमें जोड़ेंगे ड़, ड़। यहाँ मैंने जोड़ दिया ड़ और ड़ में जोड़ेंगे बड़ी ई की मात्रा, तो ड़ में मैंने जोड़ दिया बड़ी ई की मात्रा। अब हम लोग इसे पढ़ेंगे क, च में औ चौ, ड़ में बड़ी ई ड़ी, क चौड़ी, कचौड़ी। नंबर फाइव, ये है सबसे पहले छोटी ई की मात्रा। तो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ कर दिया छोटी ई की मात्रा। फिर ये है ख, यानी ये जो छोटी ई की मात्रा है वो ख पर लगी है, तो ये हो गया ख में छोटी ई खी।
अब है ल, तो इस यहाँ पे हम लोगों ने फिर से जोड़ा ल। ल में जोड़ेंगे औ की मात्रा को। ल में मैंने जोड़ दिया औ की मात्रा को। अब ये हो गया ल में औ की मात्रा ल। इसमें जोड़ना है न। यहाँ मैंने जोड़ा न और न में जोड़ना है आ की मात्रा, तो न में मैंने जोड़ा आ की मात्रा। अब इसे हम लोग पढ़ेंगे। खा में छोटी ई की मात्रा खी, ल में औ की मात्रा लौ, न में आ की मात्रा ना, खी लौ ना, खिलौना। ये हमारा नया शब्द बन गया। ये जोड़कर शब्द बनाओ हम लोगों ने कंप्लीट किया। इसे आपको हिंदी की कॉपी में लिखना है। हम लोगों ने अक्षरों या वर्णों पे औ की मात्रा लगाना व पढ़ना सीख लिया है। अब हम लोग करेंगे औ की मात्रा के शब्द। पहला है न में औ की मात्रा नौ, क में आ की मात्रा का, नौ का, नौका। नंबर टू, म में औ की मात्रा मौ, स में आ की मात्रा सा, मौसा, मौसा। नंबर थ्री, ह, थ में औ की मात्रा थौ, ड़, ड़ में आ की मात्रा ड़ा, ह थौड़ा, हथौड़ा। नंबर फोर, म, म में औ की मात्रा मौ, स म, मौसम, मौसम। नंबर फाइव, न, न, न में औ की मात्रा नौ, क र, नौकर, नौकर। नंबर सिक्स, क, क में औ की मात्रा कौ, श ल, कौशल, कौशल। नंबर सेवन, ख में छोटी ई की मात्रा खि, ल में औ की मात्रा लौ, न में आ की मात्रा ना, खि लौ ना, खिलौना। नंबर एट, त में औ की मात्रा तो, ल में छोटी ई की मात्रा ले, य में आ की मात्रा या, तो ली या, तौलिया। नंबर नाइन, न में औ की मात्रा नौ, क, र में आ की मात्रा रा, न में बड़ी ई की मात्रा नी, नौकरानी, नौकरानी। नंबर टेन, म न, म में औ की मात्रा मौ, ज में बड़ी ई की मात्रा जी, मन मौजी, मन मौजी। ऑल ऑफ you औ की मात्रा के शब्द और औ की मात्रा लगाना व पढ़ना तथा जोड़कर शब्द बनाना, ये सब आपको अपनी हिंदी की फेयर कॉपी में अच्छी और सुंदर हैंडराइटिंग में लिखना है। Okay, thank you, God bless you.